Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं इस तरह के प्रश्नों को हल कैसे करते हैं। जैसा कि प्रश्न दिया हुआ है, सौ ग्राम मिर्च का दाम दस रुपया है तो एक के जी मिर्च का दाम क्या होगा? यानी कि सौ ग्राम मिर्च का दाम दस रुपया है तो हमें ज्ञात करना है कि एक के जी या एक किलोग्राम मिर्च का दाम क्या होगा। देखिए यहाँ पर एक ग्राम में दिया हुआ है, एक के जी में दिया हुआ है, तो जो यहाँ पर के जी में दिया हुआ है उसको पहले ग्राम में बदल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखना है एक के जी बराबर एक हज़ार ग्राम। एक के जी में एक हज़ार ग्राम होता है, तो अब हमें कितना ग्राम मिर्च का दाम ज्ञात करना है, तो एक हज़ार ग्राम मिर्च का दाम ज्ञात करना है। तो यहाँ से देखिए सौ ग्राम मिर्च का दाम दिया हुआ है दस रुपया, तो यहाँ पर से सबसे पहले हमें एक ग्राम मिर्च का दाम ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ लिखना है सौ ग्राम बराबर दस रुपया, यानी कि सौ ग्राम मिर्च का दाम कितना है दस रुपया। यहाँ से सबसे पहले हमें एक ग्राम मिर्च का दाम ज्ञात करना है, तो लिखना है एक ग्राम बराबर दस बटा सौ। हमें कितना ग्राम मिर्च का दाम ज्ञात हो गया, एक ग्राम मिर्च का दाम। लेकिन हमें एक ग्राम मिर्च का दाम नहीं ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है एक हज़ार ग्राम मिर्च का दाम। तो फिर यहाँ पर लिखना है एक हज़ार ग्राम बराबर दस और बटा सौ लिखना है। चलिए इतना हो गया। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो एक हज़ार है इसको यहाँ पर गुना में लिख देना है। चलिए इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पर जो कटेगा उसको काट देना है। देखिए यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दस बच गया है और दस बच गया है, तो जो बचा है उसमें गुना कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर दस और दस में जब गुना करेंगे तो यहाँ पर एक सौ रुपया आ जाएगा, यानी कि एक हज़ार ग्राम मिर्च का दाम कितना हो जाएगा, तो सौ रुपया हो जाएगा। अब इसे एक हज़ार ग्राम न कहकर इसे कह सकते हैं कि एक के जी मिर्च का दाम कितना हो जाएगा, तो सौ रुपया हो जाएगा। ये आंसर हो जाएगा। चलिए तो एक और प्रश्न को देखते हैं ताकि बढ़िया से समझ में आ जाए। देखिए इस वाला प्रश्न में क्या दिया हुआ है, दो सौ ग्राम मिर्च का दाम बीस रुपया है तो एक के जी मिर्च का दाम क्या होगा। तो इस वाले प्रश्न को भी उसी तरह से हल करेंगे। वहाँ पर दिया हुआ था सौ ग्राम मिर्च का दाम और एक के जी मिर्च का दाम ज्ञात करना था, लेकिन यहाँ पर दो सौ ग्राम मिर्च का दाम दिया हुआ है, तो इसे भी उसी तरह से हल करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक के जी है तो इसको ग्राम में चेंज कर देना है, तो एक के जी बराबर एक हज़ार ग्राम। अब देखिए एक हज़ार ग्राम ये हो गया। अब इसके बाद देखिए लिखना है दो सौ ग्राम बराबर बीस, यहाँ पर बीस हो जाएगा। दो सौ ग्राम मिर्च का दाम कितना है, बीस रुपया। तो यहाँ से सबसे पहले हमें एक ग्राम मिर्च का दाम ज्ञात करना है, तो लिखना है एक ग्राम बराबर बीस और बटा दो सौ।
यानी कि यहाँ से एक ग्राम मिर्च का दाम कितना हो गया बीस बटा दो सौ। लेकिन हमें एक ग्राम मिर्च का दाम नहीं ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है एक हज़ार ग्राम मिर्च का दाम। तो फिर यहाँ पर लिखना है एक हज़ार ग्राम बराबर बीस और बटा यहाँ पर दो सौ, और इसके बाद यहाँ पर जो एक हज़ार है इसको यहाँ पर गुना में लिख देना है। चलिए इतना हो गया। अब इसके बाद जो कटेगा उसको काट देना है। देखिए यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। चलिए इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पर दो से बीस कट जाएगा दस बार में। चलिए इतना हो गया। अब इसके बाद जो बचा है उसको गुना कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर एक दस बचा हुआ है, एक यहाँ पर दस बचा हुआ है, तो ये दोनों को गुना कर देंगे। तो देखिए दस में जब दस से गुना करेंगे तो यहाँ पर सौ आ जाएगा, यानी कि एक हज़ार ग्राम मिर्च का दाम कितना हो गया सौ रुपया। अब यहाँ पर एक हज़ार ग्राम मिर्च का दाम सौ रुपया है, यानी कि कह सकते हैं कि एक के जी मिर्च का दाम कितना है तो सौ रुपया है। ये आंसर हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इस तरह के प्रश्नों का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।